Hello students, study medium channel में आपका स्वागत है। आप बीएससी नर्सिंग एंट्रेंस एग्जाम का तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कलेक्ट किया गया है जो आपके एग्जामों में हंड्रेड परसेंट पूछे जाएंगे। और चैनल को अभी तक SUBSCRIBE नहीं किया तो SUBSCRIBE कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। वायुयान के टायरों में भरने के लिए निम्न में से कौन सा गैस का प्रयोग किया जाता है? Option A nitrogen, option B helium, option C hydrogen and option D oxygen. तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी हीलियम। हीलियम का प्रयोग इसलिए होता है क्योंकि ये वायु से हल्की होती है, जो वायुयान को उड़ने में सहायता प्रदान करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आतिशबाजी में हरा रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? Option A sodium, option B strontium, option C barium and option D magnesium. तो जो आप दिवाली में आतिशबाजी करते हो उसमें आप कई कलर देखते हो, लाल, हरा, नीला, तो उसमें से हरा रंग जो होता है वो किसके कारण होता है? तो इसका आंसर होगा option C barium. Next question से, तत्वों का सबसे पहला वर्गीकरण किसने किया था? Option A Lothar Meyer, option B Mendeleev, option C Dobereiner and option D इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा option C Dobereiner. Next question से, प्रत्येक आवर्त का अंतिम सदस्य होता है। ऑप्शन ए एक हैलोजन, ऑप्शन बी एक धातु, ऑप्शन सी एक निष्क्रिय गैस एंड ऑप्शन डी एक अधातु। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी एक निष्क्रिय गैस। प्रत्येक आवर्त का अंतिम सदस्य एक निष्क्रिय गैस होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से, पीतल में कौन सी धातुएं होती है? मतलब पीतल किन दो धातुओं को मिलाकर बनाई जाती है? ऑप्शन ए तांबा एवं लोहा, ऑप्शन बी तांबा एवं निकेल, ऑप्शन सी तांबा एवं जस्ता एंड ऑप्शन डी निकेल एवं लोहा। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी तांबा एवं जस्ता। इसको याद करने का मैं एक बहुत अच्छा ट्रिक बताता हूँ। पिताजी, ठीक है, पी से पीतल, ता से तांबा और जी से जिंक, जी से जिंक और जिंक को ही बोलते जस्ता। तो ऑप्शन में आपको तांबा एवं जिंक भी मिल जाएगा। तो पिताजी पीतल, तांबा और जिंक से मिलकर बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन से, स्फटिक निम्नलिखित में से किसका क्रिस्टलीय रूप है? ऑप्शन ए एलुमिना का, ऑप्शन बी चूना पत्थर का, ऑप्शन सी कांच का एंड ऑप्शन डी सिलिका का। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी सिलिका का। स्फटिक सिलिका का क्रिस्टलीय रूप है। नेक्स्ट क्वेश्चन से, आदर्श गैस की ऊर्जा निर्भर करती है। ऑप्शन ए आयतन पर, ऑप्शन बी मोल की संख्या पर, ऑप्शन सी दाब पर एंड ऑप्शन डी तापमान पर। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी मोल की संख्या पर। नेक्स्ट क्वेश्चन से, भूरा कोयले के नाम से जाना जाता है। Option A lignite, option B bituminous, option C peat and option D इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए लिग्नाइट। ये भूरा कोयला होता है और कोयला का सबसे उत्तम रूप होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन से, गैसीय समीकरण PV equal to nRT, ये इक्वेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं आर क्या सूचित करता है, ये जो आर है ना, ये क्या सूचित करता है? ऑप्शन ए एक ग्राम गैस को, ऑप्शन बी एक मोल गैस को, ऑप्शन सी एक लीटर गैस को एंड ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी एक मोल गैस को। ऐसे क्वेश्चंस बहुत पूछे जाते हैं केमिस्ट्री से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में सबसे भारी धातु कौन सा है? ऑप्शन ए चांदी, ऑप्शन बी तांबा, option C aluminium and option D uranium. तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी यूरेनियम। ये सबसे भारी धातु होता है और ये नाभिकीय रिएक्टर में भी यूज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डबल रोटी बनाने में प्रयुक्त किए जाने वाले बेकिंग पाउडर क्या होते हैं? Option A sodium chloride, option B sodium sulphate, option C sodium bicarbonate and option D इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा option C sodium bicarbonate. Double रोटी के लिए सोडियम बाइकार्बोनेट का प्रयोग किया जाता है। जब डबल रोटी बनाई जाती है तो सोडियम बाइकार्बोनेट से कार्बन डाइऑक्साइड मुक्त होती है और जब वो निकलती है तो डबल रोटी को मुलायम और स्पॉन्जी बना के जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्लास्टर ऑफ पेरिस रासायनिक रूप से है। Option A calcium oxide, option B calcium sulphate, option C calcium carbonate and option D calcium oxalate. तो इसका आंसर होगा option B calcium sulphate. Plaster of Paris calcium sulphate होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन से, कांच को गहरा नीला रंग किससे मिलता है? Option A cobalt oxide, option B nickel oxide, option C ferrous oxide and option D इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा option A cobalt oxide. Cobalt oxide से कांच को नीला रंग प्रदान होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन से, मेढक का लार्वा क्या कहलाता है? Option A tadpole, option B pupa, option C maggot and option D ये सभी। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए टैडपोल। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मेढक का लार्वा टैडपोल कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीन अवस्थित होते हैं। ऑप्शन ए गुणसूत्रों में, ऑप्शन बी माइक्रोकॉन्ड्रिया में, ऑप्शन सी राइबोसोम में एंड ऑप्शन डी हरित लवकों में। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए गुणसूत्र में। गुणसूत्र में ही जीन पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में यूरिया का निर्माण कहाँ होता है? ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। ऑप्शन ए हृदय में, ऑप्शन बी तिल्ली में, ऑप्शन बी यकृत में एंड ऑप्शन डी वृक्क में। और 99% स्टूडेंट्स इसका आंसर लगाते हैं डी, ठीक है, लेकिन आंसर होगा ऑप्शन सी यकृत। आप इसको माइंड में रखिए, इसका आंसर होगा यकृत। मानव शरीर में यूरिया का निर्माण यकृत में होता है और बाद में वो वृक्क के द्वारा बाहर निकाला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोशिका में पाया जाने वाला अनुवांशिक पदार्थ है। Option A protein, option B carbohydrate, option C DNA and option D RNA. तो इसका आंसर होगा option C DNA. Next question है, जीन है, ऑप्शन ए आरएनए का एक भाग, ऑप्शन बी डीएनए का एक भाग, ऑप्शन सी क्रोमोसोम का एक भाग एंड ऑप्शन डी यकृत का एक भाग। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी डीएनए का एक भाग है जीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्वसन की क्रिया संपन्न होती है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन ए हरित लवकों में, ऑप्शन बी राइबोसोम में, ऑप्शन सी लाइसोसोम में एंड ऑप्शन डी माइक्रोकॉन्ड्रिया में। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी माइक्रोकॉन्ड्रिया में होती है। श्वसन का संपन्न माइक्रोकॉन्ड्रिया में ही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घरेलू मक्खी का लार्वा क्या कहलाता है? Option A imago, option B maggot, option C pupa and option D इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए इमैंगो। नेक्स्ट क्वेश्चन से, फेरोमोन्स पाए जाते हैं ऑप्शन ए कीटों में, ऑप्शन बी चमगादड़ों में, ऑप्शन सी पक्षियों में एंड ऑप्शन डी सांपों में। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए कीटों में, फेरोमोन्स कीटों में पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक ग्रंथि नहीं है? Option A thyroid, option B अग्नाशय, ऑप्शन सी यकृत एंड ऑप्शन डी जठर। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, ऐसे क्वेश्चंस हमेशा पूछे जाते हैं। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी जठर। जठर ग्रंथि नहीं है, बाकी यकृत भी ग्रंथि, अग्नाशय भी ग्रंथि और थायराइड तो ग्रंथि है ही। नेक्स्ट क्वेश्चन से, रक्त की अशुद्धियां किस अंग में जाकर छानती है? ऑप्शन ए फेफड़े, ऑप्शन बी हृदय, ऑप्शन सी यकृत एंड ऑप्शन डी वृक्क। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी वृक्क। नेक्स्ट क्वेश्चन से, रक्त समूह की खोजकर्ता कौन है? मतलब blood group A, A B, B, O, ये जो ग्रुप्स हैं इसके खोजकर्ता कौन थे? Option A Landsteiner, option B Leeuwenhoek, option C Wiener and option D Levine. तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए लैंडस्टीनर, इन्होंने ही ब्लड ग्रुप की खोज की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसमें रक्त नहीं होता है किंतु वो शोषण करते हैं? मतलब एक ऐसा कीट है जिसमें रक्त नहीं होता लेकिन वो सांस लेता है। ऑप्शन ए केंचुआ, option B kangaroo, option C hydra and option D तिलचट्टा। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी हाइड्रा। हाइड्रा सांस लेते हैं लेकिन उसमें खून नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पदार्थ के संवेग और वेग के अनुपात में कौन सी भौतिक राशि प्राप्त की जाती है? ऑप्शन ए वेग, ऑप्शन बी द्रव्यमान, ऑप्शन सी कोणीय वेग एंड ऑप्शन डी त्वरण। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी द्रव्यमान। कैसे मैं बताता हूँ। संवेग जिसको एम वी से दर्शाया जाता है और वेग जिसको भी से दर्शाया जाता है, और दोनों के अनुपात मतलब दोनों को डिवाइड किया जाता है। तो दोनों को डिवाइड करने से ये भी भी कैंसिल आउट हो जाएगा और बचेगा सिर्फ एम, और एम को ही बोलते हैं द्रव्यमान। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
उत्तल लेंस की क्षमता होती है। ऑप्शन ए ऋणात्मक मतलब नेगेटिव, ऑप्शन बी धनात्मक मतलब पॉजिटिव, ऑप्शन सी शून्य एंड ऑप्शन डी अदर। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी धनात्मक, मतलब उत्तल लेंस का क्षमता हमेशा प्लस में होगा, पॉजिटिव। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायुमंडल में बादलों के तैरने का कारण क्या है? आप अक्सर देखते हो वायुमंडल में बादल तैरते हुए एक स्थान से दूसरे स्थान जाते हैं, फ्लोटिंग करते हैं, तो इसका कारण क्या है? ऑप्शन ए दाब, ऑप्शन बी घनत्व, ऑप्शन सी ताप एंड ऑप्शन डी वेग। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी घनत्व। घनत्व के कारण ही वायुमंडल में बादल तैरते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्किमिडीज का नियम निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? ऑप्शन ए गुरुत्वाकर्षण का नियम, ऑप्शन बी समकोण त्रिभुज का नियम, ऑप्शन सी प्लवन का नियम एंड ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी प्लवन का नियम। प्लवन का नियम और आर्किमिडीज का नियम दोनों एक ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव के वे दो महत्वपूर्ण भाग कौन से हैं जिसमें चुंबकीय क्षेत्र का उत्पन्न होना अनिवार्य है? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन ए हाथ और पैर, ऑप्शन बी मांसपेशियां तथा हृदय, ऑप्शन सी हृदय तथा मस्तिष्क एंड ऑप्शन डी नेत्र तथा द्विक तंत्रिका। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी हृदय तथा मस्तिष्क। हृदय तथा मस्तिष्क में चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो स्टूडेंट्स आप देख रहे हो कितना इंपॉर्टेंट सीरीज है, तो चैनल को जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए। Bsc Nursing Entrance Exam का एक भी क्वेश्चन मैं छूटने नहीं दूंगा और इस एग्जाम से रिलेटेड कोई भी जानकारी हो, admit card, result, notice, cut off, सारा कुछ आपको इस चैनल में मिलेगा। तो चैनल से बने रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।